ब्लॉगिंग का क्यों सब आईफोन से बनाते हैं यार मेरे पे एंड्रॉयड है तो क्या हो गया? मैं इससे ही बनाऊँगा। तो ये है अपना पार्सल ठीक है? इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? आप सभी ठीक ठाक होंगे, स्वस्थ होंगे, व्यस्त होंगे और अपनी अपनी लाइफ में मस्त भी होंगे, ऐसी उम्मीद करती हूँ आप सभी से। और मैं सुबह आ गई हूँ छत पर। आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है भाई Manushri vlogs पर। तो बताइएगा आपके दिन कैसे निकल रहे हैं? बारिश हो रही है कि कोहरा आया है या धूप हुई है? सभी लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओके, मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी कमेंट ज़रूर करेंगे। मैं तो सुबह सुबह रात में मैंने कपड़े धुल लिए थे और सुबह मैं छत पर आ गई हूँ उनको फैलाने के लिए। और यही रूटीन होना चाहिए, शाम तक कपड़े सूख जाते हैं। और आप सभी को सूर्य भगवान के भी दर्शन करा रही हूँ। ओम सूर्यदेव सहस्रांशो तेजो राशि जगतपते अनुकंपे मां भक्त्या ग्रहणम घार्यम दिवाकराय। ओम सूर्याय नमः, आदित्याय नमः, भास्कराय नमः। ये जो सुबह का नज़ारा होता है ये बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए मुझे अच्छा लगा कि आप सभी अगर अभी सोकर उठे हैं और व्लॉग आपने स्टार्ट कर दिया है तो आप ज़रूर सूर्य भगवान के दर्शन कर लीजिएगा। और ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही शुभ मुहूर्त होता है सुबह में, इसीलिए मैं छत पर एक बार ज़रूर आती हूँ, चाहे कपड़े भी ना धुले हों, लेकिन वैसे भी मैं ज़रूर ऊपर टहलने के लिए ज़रूर आती हूँ, सूर्य भगवान के दर्शन करती हूँ। अभी धूप है, कुछ दिनों बाद कोहरा। तो सुबह तो हो चुकी है और बच्चे भी स्कूल जाने हैं, कपड़े मैं फैला के आ चुकी हूँ। तो अब मैंने बनाने की तैयारी की है आलू के पराठे। आलू के पराठे किस किस को पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आलू के पराठे के लिए मैंने आलू उबाल लिए हैं और उनको मैश कर रही हूँ। आटा मैंने लगा लिया है, हरा धनिया काट लिया है और इसमें मैंने बारीक प्याज काट लिया है, नमक डाल लिया है, लाल मिर्च डाली है, थोड़ी सी स्वाद के लिए डाल लिया है गरम मसाला। और देखिए इन दिनों में ना स्वाद दुगना हो जाता है क्योंकि हरा धनिया ज़रूर रहता है। आटा लगा लिया है, घी ले लिया है मैंने और मैं बनाना शुरू कर रही हूँ आलू के पराठे। किस किस को पसंद है? मुझे तो बहुत पसंद है और ये सभी को पसंद होते हैं। सुबह दो आलू के पराठे खा लेते हैं ना तो हैवी हो जाता है नाश्ता काफ़ी। तो ये अब सर्दियाँ हैं ना तो इसमें हरा धनिया मिक्स करते हैं ना तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बहुत ही टेस्ट बढ़ जाता है इसका। और मेरा भतीजा आया हुआ है दीक्षित घर पर, ठीक है ना। आप सभी ने देखा है कि नहीं देखा है उसको? वीडियो में बने रहिएगा, वो एक दो झलक ही दिखेगी उसकी, क्योंकि वो मना करता है, कहता है बुआ मुझे मत लो प्लीज़ वीडियो में, बुआ मुझे मत दिखाओ अभी वीडियो में। तो इस करके उसको भी मैं दिखाऊंगी, एक दो झलक आपको ज़रूर देखने के लिए मिलेगी। और आप सभी आ जाइएगा, वीडियो भी लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है ना। तो मैंने बनाने स्टार्ट कर दिए हैं और मैं एक ही लोई से बनाऊँगी, ये डबल से भी बना सकते हैं, लेकिन इन दिनों में आलू बहुत अच्छे होते हैं और बहुत अच्छे से भरने हैं मुझे, बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। एक दो थोड़ा बहुत अगर आलू फट भी जाता है तो कोई बात नहीं। एक मेरी फ्रेंड है ज्योति, जो कि है अमरोहा से, उसको आलू के पराठे बनाना बहुत अच्छा लगता है। उसकी फैमिली में बहुत ज़्यादा आलू के पराठे खाए जाते हैं। हमारे घर में पनीर ज़्यादा खाया जाता था जब हम उनके यहाँ पर रहते थे, हम लोग किराए पे रहे हैं उनके यहाँ पर, और उनके यहाँ आलू के पराठे ज़्यादा बनते थे। तो मैं जब कभी भी आलू के पराठे बनाती हूँ तो मुझे उसकी अपनी फ्रेंड की याद आ जाती है।
तो आपको बहुत जल्दी उससे मिलवाने भी वाली हूँ, उन्होंने भी अपना चैनल एक बनाया हुआ है, तो आप सभी ज़रूर जाइएगा उनके चैनल पर भी। और एक हमारी फैमिली मेम्बर ने भी एक चैनल बनाया हुआ है, Deepa Music करके वो चैनल है, आप सभी उसको ज़रूर विजिट कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा आपको, प्लीज़ ज़रूर मिलिएगा, उनसे भी हम बहुत जल्दी आपको मिलवाएंगे। और आलू के पराठे भी बन रहे हैं और मैं आप सबसे बातें भी कर रही हूँ। Deepa Music ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा और हमारी ज्योति सिस्टर हैं उनको भी ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। उनका मुझे नाम ध्यान नहीं आ रहा है, उनके चैनल का क्या नाम है, दोनों का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैंने आलू के पराठे बनाने शुरू कर दिए हैं, आपके मुंह में आ चुका होगा पानी कि भाई जल्दी जल्दी से खा लेते हैं। आलू के पराठे किसी भी चीज़ के साथ अच्छे लगते हैं, किसी भी चीज़ के मतलब दही के साथ में, अचार के साथ में, चटनी के साथ में, इसके साथ में। अगर धनिया की ही चटनी हो तो और भी ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है। वैसे धनिया मैंने इसके अंदर डाल दिया है, जो इसकी पिट्ठी बनाई है, यानी कि इसकी जो भरने के लिए जो वो बनाई है मैंने, पिट्ठी बनाई है, उसमें मैंने धनिया भी काट कर डाल दिया है। इन दिनों हरे धनिया का ऑप्शन रहता है ना, तो सभी पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। मैंने आपके साथ में मूली के पराठे भी शेयर किए हैं, अभी गोभी के पराठे शेयर करने वाली हूँ आपके साथ बहुत जल्द। आप बने रहिएगा वीडियो में, इस वीडियो में नहीं दूसरी वीडियो में शेयर करूँगी। आप कहेंगे आज तो आलू के पराठे खिलाए हैं, फिर गोभी के पराठे भी आज ही खिलाने हैं क्या? तो आज नहीं खिलाऊंगी, वो किसी और दिन खिलाऊंगी। आज तो मैं आपके लिए आलू के पराठे बना रही हूँ। भाई आलू के पराठे सब लोग खा लीजिएगा, ये सभी को पसंद होते हैं। और मैं बक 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 करे जा रही हूँ, आप सब सुने जा रहे हैं, कहेंगे बस बना रही है, हमें खिलाएगी थोड़ी ना ये। भाई खाने के लिए तो आपको तब मिलेंगे ना जब आप घर पर आएंगे, है ना। <laughs> तो आप सभी जल्दी से आ जाइएगा, जो भी मेरे रिलेटिव हैं इस तरह के आ सकते हैं तो जल्दी से आ जाइएगा। मैंने सेक लिया है आलू का पराठा और मैंने ले ली है प्लेट और प्लेट में कर लिया है मैंने सर्व। और अब इसको खाने वाले हैं हम चटनी के साथ में, हरे धनिया की चटनी भी है मेरे पास में, तो आप सभी खा लीजिएगा।
गाइस अभी मम्मी ने पहन ली है पूरी साड़ी।
<laughs> मैंने साड़ी पहनी है, मैं शॉर्ट वीडियो बनाऊंगी।
और अभी इसकी बनने वाली है शॉर्ट वीडियो, तो शॉर्ट वीडियो जिसने नहीं देखी देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बाकी आपको चैनल पे भी मिल जाएगी। सॉरी मेरा फेस नहीं आया, ऐसा करके आया, अब सही है ना, ठीक है। ऐसा मैं पहली बार ट्राई कर रहा हूँ व्लॉगिंग का, क्योंकि सब आईफोन से बनाते हैं यार, मेरे पे एंड्रॉयड है तो क्या हो गया, मैं इससे ही बनाऊंगा।
जब आईफोन दिलवाओगे तुम लोग सपोर्ट करोगे तभी तो मिलेगा।
हाँ सपोर्ट करो आईफोन को, भेजो यार गिफ्ट गिफ्ट में तो लेंगे भी, ठीक है। ये आया है पार्सल, अभी गेट पे ही ले लिया हमने बिल्कुल, और अंदर तक नहीं जाएंगे, पहले यहीं बनाएंगे हम थोड़ी सी वीडियो। इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो आ रही है इसी व्लॉग में ही अनबॉक्सिंग वीडियो, ठीक है। तो देखो भाई बारकोड क्यों दिखाऊं मैं तुमको, क्या है क्यों दिखाऊं मैं भाई, ठीक है। तो ये है अपना पार्सल, ठीक है, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं।
जब कभी भी कोई गिफ्ट आता है या कोई पार्सल आता है, हमारी होम डिलीवरी पहुंचती है हम तक, तो हमें जल्दी से जल्दी ये रहता है कि बस जल्दी से खोलें, जल्दी से देख लें कि इसके अंदर क्या है। और इसके अंदर मैंने एक बहुत अच्छी चीज़ मंगाई है, मैंने मंगाई है वॉल पे लगाने के लिए एक तरह का कह दीजिए स्टैंड कह सकते हैं आप उसको। तो आप देख ही देखते ही हैं, वीडियो देख ही रहे हैं तो आपको देखने को मिलेगा ही। वैसे मैंने छोटा मंगाया है अभी, क्योंकि मैंने ना रिव्यू देखा था, जो बड़े बड़े जो मंगा लिए थे काफ़ी महंगे भी थे वो, तो उनका रिव्यू देखा मैंने तो उनका अच्छा नहीं था। मैंने सोचा पहले छोटा मंगा के देखती हूँ। उसकी इसकी पैकिंग इतनी ज़बरदस्त है, इतनी बढ़िया पैकिंग है, आप देखते रहिएगा वीडियो। मैं आपके लिए इसीलिए अनबॉक्सिंग दिखा रही हूँ।
ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि कितनी अच्छी बॉक्सिंग आती है। ये अमेज़ोन से मंगाया है मैंने और ये देखिएगा बहुत ही अच्छी है। पहले वो था, उसके बाद ये वाली रैपर है, इसके अंदर एक और रैपर है, उसके अंदर टेप लगी हुई है। भाई बहुत अच्छी पैकिंग है। पैकिंग के लिए तो एक लाइक बनता है, आप सभी लाइक ज़रूर कीजिएगा। वीडियो नहीं किया होगा तो वीडियो भी ज़रूर लाइक कीजिएगा, ऐसे तो मैं लाइक कर रही हूँ। बहुत ही अच्छी पैकिंग थी, बिल्कुल कोई स्क्रैच नहीं आया हुआ था। पहले मैं घबरा रही थी कि रिव्यू देख करके कि पता नहीं हमारी पैकिंग भी कहीं ऐसी ना निकले, लेकिन ऐसी बिल्कुल भी नहीं निकली है। बहुत ही अच्छी पैकिंग हुई हुई थी, मतलब बहुत अच्छी डिलीवरी मिली है हमको। टाइम से पहले भी मिल गई है, उन्होंने बाद के लिए दे रखा था कि बाद में आएगी, लेकिन ये मंडे को हम तक पहुँच गई है। मंडे में, हाँ मंडे में हमारे हम तक पहुँच चुकी है ये, और बहुत ही अच्छी, बहुत ही साफ़ सुथरी निकली है एकदम पैकिंग, बहुत ही बढ़िया निकली है। ये देखिए मैं आपको दिखा भी रही हूँ, बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ। कैमरे को मैंने कहा आर्यन बिल्कुल पास मिला के दिखाना, ताकि किसी को भी कोई डाउट होगा ना तो वो डाउट क्लियर हो जाएगा आपका। और मैंने साड़ी भी पहनी हुई है, तो साड़ी मैंने क्यों पहनी हुई है, इस साड़ी के पीछे की एक कहानी है। ये एक मेरी भाभी की साड़ी है, तो उनको नई साड़ी मतलब पहनना नहीं है, उनके घर में ना एक डेथ हो गई है, तो उन्होंने मुझको बोल दिया था कि नूतन थोड़ी देर के लिए आप ये साड़ी पहन लेना, दीदी थोड़ी देर के लिए साड़ी पहन लेना, तो मेरी साड़ी ना थोड़ी सी पुरानी हो, मतलब कहना नयापन नहीं रहेगा, आप कुछ खा पी लेना। तो मैंने इस साड़ी को पहनने के बाद एक शॉर्ट वीडियो भी बनाया जो आप तक पहुँच चुका है, पहले ही पहुँच चुका है। और फिर मैंने इसको पहनने के बाद चाय भी पी ली थी। ये पुरानी हो गई है साड़ी, मतलब पुरानी हो गई कि मतलब नयापन नहीं रहा है, क्योंकि डेथ होने के बाद ना नया कपड़ा पहनते नहीं है, इसलिए उन्होंने मुझे पहनने के लिए बोला था। और ये आप देख ही रहे होंगे, सॉरी मैं दूसरी तरफ आपको ले गई, साड़ी की तरफ ले गई, दिखा रही हूँ अनबॉक्सिंग। ये बहुत ही अच्छा स्टैंड मिला है मुझको वॉल पे लगाने के लिए, बहुत ही अच्छा है। तो आप सभी अगर मंगाना चाह रहे हैं तो मंगा लीजिएगा, और इसे आप वीडियो के लास्ट में ज़रूर देखेंगे कि मैंने दीवार में लगवा भी लिया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसी वीडियो में दिखा दिया है लगाना भी, ताकि आपको जो भी डाउट होगा वो डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। ठीक है, बने रहिए वीडियो में, लाइक कीजिएगा। और उसके कुछ देर बाद भैया आ भी गए हैं लगाने के लिए, ड्रिल मशीन से उन्होंने लगाया है और बहुत अच्छे तरीके से लगा दिया। वो पूछ रहे थे किस तरह से लगाना है, तो मैंने उनको बता दिया कि ये आइडिया है लगाने का। उन्होंने बिल्कुल वैसे ही लगाया है और बहुत ही सुंदर लग रहा है लगा के। आप सभी के साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि वो कैसा लग रहा है, है ना। तो आप सभी बने रहिए वीडियो में। मनुष्य के भैया लेकर के आए हैं उसके लिए चॉकलेट, और ये चॉकलेट डार्क चॉकलेट है, ये काफ़ी अच्छी चॉकलेट थी। तो मनुष्य तुरंत खोल रही है, मम्मा अब खोल लूँ मैं, क्योंकि कल आए हैं वो, कल तो मैंने उसको खोलने नहीं दी थी। मैंने कहा अभी मत खोल, बाद में खोलना, क्योंकि मनुष्य के लिए चॉकलेट अच्छी नहीं रहती, उसका पेट बहुत टाइट रहता है। और ये पड़ोस से ही आंटी जी आई हुई है मेरे पास मिलने के लिए। अम्मा जी के लिए चाय बनाई है दीक्षित ने, दे रही हूँ मैं। हमारी अम्मा जी के लिए कमेंट करना सभी लोग, ठीक है। अम्मा जी कितनी उम्र है आपकी?
बयासी साल हो गए।
बयासी साल की उम्र है अम्मा जी की। और देखो कितनी चुस्त फुर्त है, सब काम कर लेती है घर के। और चाय के लिए बिल्कुल मना कर रही है, चाय नहीं पीनी है, लेकिन मैं फिर भी मैंने कहा थोड़ी सी पी लो आप, थोड़ी सी पी लो। <laughs> और आज ही मैं बनाने वाली हूँ गाजर का हलवा। गाजर का हलवा भी बहुत सारे लोगों को पसंद होगा। भाई ठंड का सीज़न आ गया है नई नई सब्ज़ी आ रही हैं। ये मैंने कस लिया है गाजर का हलवा बनाने के लिए, दूध चढ़ा लिया है मैंने और ये मलाई वाला दूध लिया है मैंने, जिस पर मलाई आई हुई थी ना वही दूध लिया है। मैं, मेरा तरीका यही है, सबका तरीका अलग अलग होता है बनाने का, लेकिन मेरा तरीका यही है कि मैं दूध में उबालती हूँ गाजर। जैसे मैंने दूध उबाल लिया है इसमें डालने के बाद और फिर उसके बाद जो कसी हुई गाजर है ना, वो गाजर भी मेरे भतीजे ने ही कसवाई है मेरे साथ में और हम दोनों भतीजे और बुआ दोनों लगे हुए हैं। मैंने कहा आज गाजर का हलवा बनाते हैं क्योंकि मेरी भाभी ने भेजा है मावा बनाकर वहाँ से। मेरा भतीजा आया है ना तो उन्होंने वहाँ से मावा बना के भेजा है तो मैंने कहा लड्डू भी बना लिए हैं, लड्डू भी उन्होंने बना करके भेजे थे और पहले भी मैंने बनाए हैं और बर्फ़ी भी मैंने बनाई थी और मैंने इसको दूध में डालने के बाद रख दिया है ढक करके। अब उन्होंने मावा भेजा है तो उसका मैं सोच रही हूँ कि गाजर का हलवा आप सबके साथ भी शेयर करती हूँ। और ये मैंने ड्राई फ्रूट भी ले लिए, ये मावा है, इसमें काजू बादाम है, किशमिश है और दूध है। और जो इसमें काटने के बाद ना जिस समय पर थोड़ा सा दूध रहता है उस समय पर मिलाए हैं मैंने इसमें काजू किशमिश। लेट नहीं मिलाने हैं, पहले ही मिला लेते हैं ना तो वह बहुत अच्छे से ना वो पक जाते हैं उसके अंदर। फिर सबसे बाद में मतलब ड्राई फ्रूट डालने के बाद में जब दूध काफ़ी उसका सूख गया था तो उसके बाद मैंने इसमें मावा मिक्स किया है। मेरा तरीका तो यही है, पहले मैं दूध लेती हूँ, फिर उसमें डालती हूँ गाजर, फिर ड्राई फ्रूट डालती हूँ जब दूध सूखने लगता है उसका, बहुत अच्छे से गल जाती है ये। तब उसके बाद मैं इसमें मावा ऐड करती हूँ और सबसे लास्ट में मैं ऐड करती हूँ चीनी। सबसे बाद में, तब जब ये बिल्कुल मावा इसमें मिक्स हो गया ना, मेल्ट हो गया एकदम से, देख रहे हैं आप, और इसका कलर भी चेंज हो गया क्योंकि ये भैंस के दूध का मावा बना हुआ है, खोया बना हुआ है। खोया भी बोलते हैं ना बहुत सारे लोग, मावा नहीं समझ रहे होंगे कुछ। तो ये बिल्कुल जब बिल्कुल सूख चुका है उसके बाद सबसे लास्ट में मैंने इसमें चीनी ऐड करनी है। देखिए बिल्कुल सूख चुका है इसमें मावा भी और दूध भी और ड्राई फ्रूट वगैरह सब मिक्स हो गए हैं। इसका कलर वाइट भी हो गया है, रेड से वाइट हो गया। अब सबसे लास्ट में मैंने इसमें डाली है चीनी। चीनी की मात्रा बहुत कम रखनी है क्योंकि मैंने दूध भी काफ़ी लिया है, मावा भी लिया है, जो मतलब एक कहना चाहिए नेचुरल मिठास होती है उसमें। तो और जो गाजर होती है इसमें भी नेचुरल मिठास होती है। तो आप मीठा डालते समय, चीनी डालते समय, शक्कर डालते समय इस बात का ध्यान रखेंगे। वैसे तो हम कितने भी ड्राई फ्रूट उसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने तीन ही डाले हैं और इसमें थोड़ा सा इलायची भी पीस करके मैंने डाली हुई है, वो शायद मैं शेयर नहीं कर पाई आपके साथ में। तो भाई गाजर का हलवा देख देख कर किसका मन ललचा रहा है <laughs> ज़रूर कमेंट में बताना। आगे आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आने वाले हैं, तो आप अगले वीडियो भी देखने के लिए तैयार रहिएगा। आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ मैं बहुत अच्छे अच्छे वीडियो। ये तैयार हो चुका है मेरा गाजर का हलवा, आप पूरी वाइटी फैमिली के लिए है। ये कढ़ाई में थोड़ा छोड़ दिया है कि हम खा लेंगे इसको।
तो अभी देख रहे हो आप, ये आया है फाइनल लुक और जैसे कि दिख रहा होगा अब तो ठीक लगेगा ना। पहले के ब्लॉग में क्या करते हैं, ऐसे खड़े हो गए। और गाइस अभी हम चालू हो चुके हैं ब्लॉग और आज के ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और ये गंदा दिखता था बहुत। हमने थोड़ा सा थोड़ा सा इम्प्रूव करा है।
हम्म वो अच्छा नहीं था, वो स्टैंड था लगाने के लिए, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है, है ना?
ये वाला ज़्यादा बढ़िया लग रहा है।
आप सब कमेंट करके जरूर बताना ये कैसा लग रहा है।
अभी तो इस पर सामान तेल शीशे ऐसे रख रहे हैं, इन पर थोड़ा डेकोरेट करेंगे यार। अभी तो फाइनल ऐसे कच्चा लुक दिखा रहे हैं, ऊपर हमने ये रख दिया है।
कमेंट करके बताना कैसा लग रहा है।
और ये है कुछ हिसाब इसका।
देख लीजिए।
हिसाब हिसाब है इसका हिसाब। आप सब मंगाने की सोच रहे हैं तो ज़रूर मंगा लेना, बहुत अच्छा है। इसके लिए ये।
और इन्होंने मना करा है कि मुझे व्लॉग में नहीं लेना है तो हम ले भी नहीं रहे हैं। जो मना करेगा उसे हम नहीं लेंगे।
नहीं नहीं बाय कर दिया आजा। ब्लॉग का एंड कर रहे हैं हम एंड
हाँ हम जो मना करेगा उसे हम लेंगे भी नहीं, जो खुशी खुशी आना चाहेगा वो आ जाए, कोई बात नहीं।
नहीं हाँ। वो बाय बुला दे। नहीं नहीं बाय बुलाएगा आज।
यहीं से बुला देंगे यार।
यहीं से सामान गंदा आ रहा है, हम सामान नहीं दिखाएँगे इसलिए तो हमने ये लगाया, जिससे सामान ना दिखे हमारा गंदा।
यहाँ से नहीं। देखो।
और ये भी है शॉर्ट वीडियो, आप देख ही लेंगे, बाद में आ जाएगी।
जी हम खा रहे हैं पेस्ट्री पार्टी हो रही है।
ठीक है भाई,
पेस्ट्री पार्टी किस किस को पसंद है ये वाली पेस्ट्री?
बाय बोल दो बाय।
बाय बोल।
बाय।
बाय बोल दे बोल दे मैं ये हूँ।
ठीक है, इन्होंने थोड़ा मना टाइप का रखा है तो हम लेंगे भी नहीं इतना ज़्यादा यार, मत आओ, नहीं आ रहे हो मत आओ। तो बस यहीं तक था हमारा व्लॉग, तो मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। और अगला अगला व्लॉग इतना मस्त आ रहा है भाई साहब, इतना मस्त आ रहा है, हम जा रहे हैं यूपी के बाहर,
और और नेक्स्ट नेक्स्ट ब्लॉग बहुत बढ़िया आने वाला है। <laughs> यूपी के बाहर। नहीं नहीं।
ठीक है, जहाँ हम 300 किलोमीटर गए थे रिश्ते में, वहीं जा रहे हैं अब, वहाँ शादी हो रही है तो वहाँ जा रहे हैं अब, ठीक है।
आप सभी तब तक पेस्ट्री खा लीजिए।
तो मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट, जय हिंद।